हे सेल्स, कैसे हो आप सब? I hope सब बहुत अच्छे होंगे, सबकी पढ़ाई भी और सबकी लाइफ भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। मैं हूं आपकी अपनी Khushboo ma'am, biology master teacher at Vedantu. तो आज के सेशन में ना मेरे प्यारे बच्चों को मैं एक चीज़ बताने वाली हूँ जिनसे उनको लगता है कि उनकी प्रोसेसिंग बड़ी स्लो है। That means उनको चीज़ें समझने में काफ़ी टाइम लगती है, तो ये कोई प्रॉब्लम है कि नहीं है? तो क्या ये स्लो प्रोसेसिंग आपकी स्पीड को, आपके अकेडमिक चीज़ों को, आपके परफॉर्मेंस को, स्कूल परफॉर्मेंस को ख़राब कर सकते हैं कि नहीं कर सकती है? तो बस इतू सा है, छोटू सा सेशन होगा। मेक श्योर ज़रूर करना कि आप स्टार्ट से लेकर एंड तक ज़रूर चेकआउट कर रहे हो। तो भाई ऐसे ही हम सब कुछ कंफ्यूज रहते हैं और लोग अगर हम टाइम लेते हैं थोड़ा सा कोई भी चीज़ों करने के लिए, देखो मैं यहाँ से कोरिलेट करके आपको बता सकती हूँ क्योंकि मेरी प्रोसेसिंग भी हल्की फुल्की स्लो है। मुझे भी चीज़ों को करने में, परफॉर्म करने में या उनको अप टू the mark बनाने में, एकदम परफेक्शनिस्ट ला, परफेक्शन लाने में ना काफ़ी टाइम लगता है। तो it's okay अगर आपकी स्लो प्रोसेसिंग है, लेकिन वो स्लो प्रोसेसिंग ज़्यादा स्लो हो जाएगी तो दिक्कत हो जाती है भाई, इतना भी स्लो नहीं होने का है हमको। लेकिन आप सबको पता है कि कछुए और खरगोश की दौड़ में कछुआ ही जीता था। क्यों? क्योंकि वो क्या था, हार्ड वर्किंग था, कंसिस्टेंट था। तो भले आपकी प्रोसेसिंग स्लो क्यों ना हो, भले मेरी प्रोसेसिंग स्लो क्यों ना हो, because but मैं कंसिस्टेंट रहती हूँ, हार्ड वर्क करती हूँ, अपनी चीज़ों को अचीव करने के लिए स्मार्ट वर्क करती हूँ, बस वही आपको करना है। अदरवाइज ये सारे कमेंट से ना कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि हमारी स्लो प्रोसेसिंग स्लो है, हमें इतना टाइम क्यों लग रहा है। देखो टाइमलाइन, डेडलाइन सबको मिलती है, वो डेडलाइन में तो हमें काम करना ही पड़ेगा, बट उस डेडलाइन में हम कितने अच्छे, कितनी परफेक्शन के साथ काम करते हैं, that's the matter actually. और ये मेरे सारे बच्चों के साथ लागू होता है कि क्या मतलब हमारी जो स्लो प्रोसेसिंग है हमारे एकेडमिक्स को ख़राब करती है। तो देखो let me tell you one thing कि अगर आपको डेडलाइन मिली है, आप वो डेडलाइन को फॉलो नहीं करो तो ऑब्वियस सी बात है वो आपको अफेक्ट करेगी करेगी। लेकिन आप डेडलाइन पे काम करके दे रहे हो, भले आपकी प्रोसेसिंग जितनी भी स्लो है, slow and steady wins the race. Slow हो लेकिन स्टीडी हो आप लोग तो ज़रूर से ज़रूर आपकी अकेडमिक परफॉर्मेंस इंप्रूव होगी। बस अपनी डेडलाइंस को फॉलो करना है, खुद को ऑर्गेनाइज रखना है कि मुझे इस टाइम पे इतना काम कंप्लीट करना है, वो मैं चाहे स्लोली करूँ चाहे पूरे फुल एनर्जी के साथ करूँ, it depends on you. ठीक है, किसी किसी की प्रोसेसिंग बहुत तेज़ होती है, कोई कोई बहुत जल्दी काम कर लेता है, कोई कोई धीरे धीरे काम करता है लेकिन परफेक्शन के साथ काम करता है। तो it's completely normal for the students अगर आपको टाइम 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 लगता है कोई भी टास्क को अप टू the mark बनाने में, काम करने में। ठीक है, कोई भी टास्क आपको दिया गया है तो पहले चेक करो कि उसके इंस्ट्रक्शंस क्या हैं। ठीक से इंस्ट्रक्शंस आपको मिलेंगे, ठीक से नहीं भी मिले फिर भी आप खुद से निकालो कि क्या हम उस टास्क को परफेक्ट करने के लिए क्या-क्या इंस्ट्रक्शंस फॉलो कर सकते हैं। समरीज चेकआउट करो, उसी से ही आपको लर्न करने के लिए मिलेगा कि हाँ हमने ये गलती करी थी तो हमसे इसीलिए ये काम इतना देर से हुआ।
बस एक आपको लाइन फॉलो करनी होगी, slow and steady wins the race. कितनी भी आपकी स्लो प्रोसेसिंग क्यों ना हो, आपकी कितना भी आपको टाइम क्यों ना लगता हो अपने काम को पूरा करने में, लेकिन कंसिस्टेंट रहोगे। ये आपकी पूरी की पूरी लाइन आपकी पढ़ाई के साथ जाती है। क्योंकि अक्सर हम क्या करते हैं ना, हमारा अगर पढ़ाई में मन नहीं लगता है या हमसे कोई काम नहीं हो रहा था, जैसे कि मैथ्स की बात करूँ, मैं मैथ्स में बहुत ख़राब थी बट कंसिस्टेंट थी। कंसिस्टेंट से क्या हुआ, धीरे धीरे करके मेरे मार्क्स इंप्रूव हुए। हालांकि टेंथ के बाद मैंने मैथ्स नहीं ली, बट हाँ टेंथ तक तो मैंने अपनी पूरी मेहनत करी, धीरे धीरे ही की, लेकिन की तो ज़रूर। ये आपके साथ भी जाता है और हर एक सब्जेक्ट के साथ जाता है। किसी भी सब्जेक्ट में अगर आप ख़राब हो, आपकी मार्क्स अच्छे नहीं आ रहे, पुअर आ रहे हैं, तो खुद सोचो कि क्या क्या गलतियाँ आपसे हो रही हैं, मिस्टेक्स क्या हो रही हैं, उस मिस्टेक्स को एनालाइज करो। और जब एक बार एनालाइज कर लोगे ना कि हाँ मेरे से ये गलती हो रही थी, मुझे ऐसे इम्प्रूव करना है, तो बस उसके बाद आपको कोई नहीं रोक सकता अच्छे मार्क्स लाने से। बस आपको कंसिस्टेंट रहना है, भले आप कितने भी स्लो प्रोसेसिंग क्यों ना हो, ठीक है। तो क्या याद रखना है मैम की बात, slow and steady wins the race. तो हमें भले हम स्लो प्रोसेसिंग वाले हैं, लेकिन आपको कंसिस्टेंटली स्टीडी होकर के, डिटरमाइंड होकर के मेहनत करनी है। And I am definitely sure कि आप अपने क्लास नाइन्थ में पूरा पूरा फोड़ोगे। क्यों? क्योंकि क्लास नाइन्थ आपका देखो एक ऐसा क्लास होता है जहाँ पे हम एकदम से हमारा ट्रांजिशन होता है एट्थ में, जहाँ हम इतनी बेसिक चीज़ें ले पढ़ रहे होते हैं, वहाँ से एकदम से पढ़ाई हमारी टफ हो जाती है नाइन्थ क्लास से, तो हमको थोड़ा सा डर लगने लगता है। तो वो डरने की ज़रूरत नहीं है, धीरे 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 करके मेहनत करते रहिए, स्मार्ट वर्क करते रहिए, अपने आप ही सब चीज़ें ऑन ट्रैक पे आ जाएंगी, ठीक है। तो बस अब जाते जाते क्या करना है, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है, ताकि मैं जो भी आपके एकेडमिक सेशंस बायो से रिलेटेड है या बाकी सारे मास्टर टीचर अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड ले, तो वो आपको टाइम टू टाइम मिल जाए उनकी अपडेट्स, ठीक है। और अगर आपको मुझे पर्सनली रीच आउट करना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे रीच आउट कर सकते हो, खुशबू अंडरस्कोर भाटिया मेरा इंस्टाग्राम का अकाउंट है। एंड अब हम फिर मिलेंगे चलते चलते ऐसे ही नेक्स्ट अमेजिंग सेशन में। तो बाय एंड टेक केयर। बस जाने से पहले क्या करना है, सेशन को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और इसे अपने फ्रेंड्स के साथ प्यारे प्यारे शेयर भी कर देना ताकि उनका भी हमारे साथ भला हो जाए। चलो अब हम फिर मिलेंगे चलते चलते, बाय एंड टेक केयर।